नमस्कार, उत्तर प्रदेश की सभी राज्य विश्वविद्यालयों में छात्रों को प्रमोट किया जाए या परीक्षा कैसे कराई जाए, इस संबंध में तीन कुलपतिगण की एक तीन सदस्यीय कमेटी बनी थी, उसका निर्णय क्या है हम आपको विस्तार से पढ़कर सुना रहे हैं आज के समाचार पत्र में से। प्रदेश के विश्वविद्यालयों और कॉलेजों के छात्र छात्राओं को प्रोन्नत किया जाएगा। कोरोना महामारी की परिस्थितियों को देखते हुए प्रदेश के विश्वविद्यालयों और महाविद्यालयों के विद्यार्थियों को अगली कक्षा में प्रोन्नत करने के बारे में शासन को सलाह देने के लिए कुलपतियों की तीन सदस्यीय समिति गठित की गई थी। समिति ने शासन को अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। इसमें गत वर्ष की भांति अंतिम वर्ष के छात्र छात्राओं को की परीक्षाएँ कराने की संस्तुति की गई है। हालाँकि इस पर अंतिम निर्णय राज्य सरकार की ओर से लिया जाएगा। फिलहाल इससे प्रदेश के लाखों छात्र लाभान्वित होंगे। कोरोना महामारी में उच्च शिक्षा के छात्रों की परीक्षा कराई जाए या फिर प्रोन्नत किया जाए या कोई अन्य विकल्प लिया जाए तो इसके लिए शासन ने तीन सदस्यीय समिति गठित की थी। इसमें लखनऊ विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर आलोक कुमार राय, कानपुर विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर विनय कुमार पाठक और ज्योतिबा फूले रुहेलखंड विश्वविद्यालय बरेली के कुलपति प्रोफेसर कृष्णपाल सिंह शामिल हैं। पिछले वर्ष के मॉड्यूल पर ही सहमति बनी हुई है। समिति ने उच्च शिक्षण संस्थान के हर पहलू पर मंथन किया। इसमें सेमेस्टर आधारित पाठ्यक्रम में कुछ विश्वविद्यालयों में पिछले सत्र में पहले सेमेस्टर की परीक्षा हो चुकी थी, जबकि इस शैक्षणिक सत्र में प्रवेश विलंब से होने के कारण सेमेस्टर की परीक्षा भी नहीं हुई है। ऐसे में पूर्व के सेमेस्टर के आधार पर अंक देकर प्रमोट किया जा सकता है। बीते वर्ष शैक्षणिक सत्र में स्नातक प्रथम व द्वितीय वर्ष और परास्नातक के प्रथम वर्ष के छात्रों को इस आधार पर प्रमोट किया गया था। सूत्रों के अनुसार समिति ने माना है कि कोरोना काल के दौरान परीक्षाएँ कराना असंभव है और ऑनलाइन भी परीक्षाएँ होना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। ऐसे में समिति के समक्ष अंतिम वर्ष के छात्रों को की परीक्षाएँ और अन्य वर्ष छात्रों को प्रमोट करने का ही विकल्प है। तो ये समिति का निर्णय है। कहने का मतलब है कि अंतिम वर्ष के छात्रों को छोड़कर बाकी छात्र प्रमोट होंगे। ये समिति ने अपनी रिपोर्ट में ये बात कहकर शासन को भेजी है, लेकिन अंतिम निर्णय शासन लेगा उस पर एक दिन मीटिंग होगी जिसमें सभी विश्वविद्यालयों और बोर्ड परीक्षाओं के संबंध में फैसला लिया जाएगा, लेकिन अभी जो फैसला होगा वो कुलपतिगण की रिपोर्ट के अनुसार होगा। तो रिपोर्ट में फ़िलहाल यही लिखा हुआ है। इससे संबंधित और जो भी खबरें सही और सटीक जानकारियाँ आती रही हैं हम आपको बताते रहे हैं, भविष्य में भी बताते रहेंगे। तो स्टे ट्यून रहिए the university connection. धन्यवाद, नमस्कार।